वन डी, निम्नलिखित परिमेय व्यंजक युग्मों के गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो हम दो युग्म दिए हुए हैं, इनके हमें गुणनफल ज्ञात करने हैं। पहला युग्म गुणा दूसरा युग्म। तो अब हम गुणा किस प्रकार करेंगे, x की गुणा पहले x में करेंगे, x की x में करी x की पावर टू और x की गुणा वन में कर दी, कितना आएगा x एकम x, और टू की मल्टीप्लाई x में कर दी, टू की x में कर दी प्लस और प्लस प्लस टू की x में कर दी टू एक्स, और यहाँ पर प्लस का निशान है, यहाँ पर प्लस का, तो हम जानते हैं कि प्लस प्लस क्या होता है, प्लस टू वन जा टू। इसी प्रकार अब x की मल्टीप्लाई x में कर दी, पहले इसकी x की इन दोनों में करेंगे, फिर इस टू की इन दोनों में करेंगे। तो x की गुणा x में कर दी, x की पावर टू, यहाँ प्लस का निशान होता है, यहाँ माइनस का प्लस माइनस क्या होता है माइनस, x की गुणा एक में कर दी, x एकम x। अब इसकी x की हो गई दोनों में, अब करो टू की, टू की माइनस प्लस माइनस, टू की मल्टीप्लाई x में कर दी two x minus minus plus two one जा टू। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद x की पावर टू, दो एक्स प्लस के और एक एक्स प्लस है, कितने एक्स हो गए, प्लस के तीन एक्स हो गए, और प्लस दो अपॉन x की पावर टू माइनस के एक एक्स और माइनस के दो एक्स, कितने हो गए माइनस के तीन एक्स प्लस दो, ये इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनके युग्म दो युग्म दिए हुए हैं, इनके भी हमें क्या करने हैं, गुणनफल ज्ञात करना, x plus two upon five x minus three multiply x plus six upon x plus two. तो इसके बाद इसके हम गुणनफल ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले फाइव एक्स की एक्स में मल्टीप्लाई करी, फाइव एक्स की एक्स में करी, एक्स की घात दो, और फाइव की सिक्स, फाइव एक्स की सिक्स में कर दी, तो पाँच छंग तीस, कितने हो गए तीस, और जी एक्स प्लस और प्लस प्लस टू की एक्स में कर दी टू एक्स प्लस और प्लस प्लस दो की छः में गुणा कर दी, दो छिक्का बारह अपॉन, अब इसी प्रकार नीचे करेंगे, फाइव एक्स की एक्स में कर दी five x square, five x की टू में कर दी तो फाइव टू जा ten x minus plus minus तीन की एक्स में कर दी थ्री एक्स माइनस और प्लस माइनस तीन की दो में कर दी तीन दूनी छः इसके बाद फाइव एक्स स्क्वायर और स्क्वायर वाला और कोई पद नहीं है तो फाइव एक्स स्क्वायर ऐसे के ऐसे आ जाएंगे। और इसके बाद तीस एक्स और दो एक्स कितने एक्स हो गए, ये हो गए प्लस के बत्तीस एक्स और प्लस के बारह अपॉन पाँच एक्स स्क्वायर दस एक्स, दस एक्स प्लस के और तीन एक्स माइनस के, तो एक प्लस और एक माइनस क्या होएगा, घट जाएगा। तो दस में से तीन जाकर प्लस के सात बच जाएंगे, प्लस के सात एक्स माइनस के छः, ये इसका आंसर आ गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स की तीन युग्म दें, एक युग्म, दो युग्म, तीन युग्म, तीनों को हमें गुणनफल ज्ञात करना। एक्स की power two upon Y Z multiply Y की power two upon Z X और जी जेड की पावर टू यहाँ एक्स वाई। तो इसमें क्या होएगा, इसमें अब हम इस प्रकार कर लो, चाहे एक्स गुणा एक्स अपॉन वाई जेड, यहाँ पर फिर गुणा वाई दो बार है, वाई दो बार लिख लो, वाई गुणा वाई जेड एक्स गुणा जेड दो बार लिख लो, जेड गुणा जेड यहाँ एक्स वाई। अब क्या होगा, एक्स से एक्स कैंसिल और इस एक्स से ये एक्स कैंसिल। अब यहाँ वाई है, वाई से वाई कैंसिल और इस वाई से ये वाई कैंसिल, ये जेड से जेड कैंसिल, इस जेड से जेड कैंसिल, कितना बचा, सारा कट गया, जहाँ सारा डिवाइड हो जाएगा वहाँ बचेगा वन। ये इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स की power two minus nine upon x plus two, multiply लगानी है, दो युग्म दिए हुए हैं, एक्स की power two minus four x upon x plus three. तो अब हम जानते हैं, क्या जानते हैं, एक्स की पावर टू माइनस थ्री की power two upon x plus two गुणा एक्स की पावर टू माइनस टू की power two upon x plus three. इसके बाद क्या होगा, इसे हमने ए का वर्ग माइनस बी, बी का वर्ग का फॉर्मूला बना लिया, एक्स का वर्ग माइनस तीन का वर्ग, एक्स का वर्ग माइनस दो का वर्ग। तो अब हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग क्या होता है, ए माइनस बी और ए प्लस बी। इसी प्रकार इसमें दोनों में ऊपर यही वाला फॉर्मूला लग जाएगा, x plus थ्री और x minus three upon x plus two आ जाएगा। फिर इसी प्रकार यहाँ पर लग जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर, एक बार x में दो जुड़ जाएगा, एक बार x में से दो घट जाएगा अपॉन x plus तीन। इसके बाद x plus तीन से x plus तीन कट गया और x plus दो से x plus दो कट जाएगा, x minus तीन और x minus दो, ये इसका आंसर आ जाएगा।